हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप आप लोग अच्छे होंगे। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आज का ये लेक्चर नंबर 20 है और इससे प्रीवियस वाले लेक्चर में हम लोग बहुत सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किए थे, जैसे कि सपोर्ट क्या होता है और सपोर्ट कितने प्रकार का होता है उसके बारे में हम लोग जाने थे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग बीम क्या होता है इसके बारे में जानेंगे और ये कितने प्रकार का होता है इसके बारे में भी जानेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज ये की वीडियो शुरू करते हैं। और हाँ दोस्तों, ये दोनों टॉपिक आपके लिए semester exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट है। सो ये दोनों टॉपिक को आपको अच्छे से आप लोग पढ़िएगा, क्योंकि इसे एग्जाम में पूछने का चांस ये कुछ ज़्यादा ही रहता है इससे। तो इसलिए दोस्तों आपको यह अच्छे से पढ़ना है। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को हम लोग शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आप लोगों को यह जानना है कि बीम क्या होता है, फिर उसके बाद बाद हम लोग सीखेंगे कि बीम कितने प्रकार का होता है। तो बीम क्या होता है? The structure horizontal component which is supported on any support and made are kept on it is known as beam. Beam करने का मतलब है दोस्तों कि वह स्ट्रक्चर हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो कि support which support on any support, मतलब किसी भी सपोर्ट को सपोर्ट देता हो, वैसी संरचना जो किसी भी सपोर्ट को सपोर्ट देता है उसी को हम बीम कहते हैं। तो आई होप दोस्तों आपको बीम समझ में आ गया होगा। बेसिकली बीम क्या होता है तो आपको यही बोलना है कि वह संरचना, वह हॉरिजॉन्टल संरचना जिससे कोई सपोर्ट को हम सपोर्ट देते हैं उसी को हम लोग दोस्तों बीम कहते हैं। अब दोस्तों बीम कितने प्रकार का होता है? तो पहला होता है दोस्तों आपको कैंटीलीवर बीम। कैंटीलीवर बीम क्या होता है दोस्तों? तो the beam in which one end is fix and another end is free is called cantilever beam. कहने का मतलब यह दोस्तों कि कैंटीलीवर बीम क्या होता है कि अगर कोई बीम है उसका एक जो एंड होता है, एक एंड फिक्स है और जो दूसरा वाला एंड है उसको हम फ्री छोड़ दें, उसी को हम लोग दोस्तों बोलते हैं कैंटिलीवर बीम। जैसा कि फिगर में देख सकते हैं दोस्तों, जो मेरा ये बीम का जो ये वाला साइड है, बीम का जो ये वाला साइड है, इसको हम लोग फिक्स किए हुए हैं और बीम का जो मेरा ये वाला साइड है इसे हम लोग फिक्स नहीं किए हुए हैं। तो इसी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं कैंटिलीवर बीम। अब हम लोग पढ़ते हैं simply supported beam. Simply supported beam क्या होता है दोस्तों? तो the beam in which both end are supported on any simple support is known as simply supported beam. कहने का मतलब यह है दोस्तों कि वैसा बीम जिससे हम सिंपली सिर्फ सपोर्ट किए हुए हैं, मतलब वह बीम जिसको हम सिर्फ सपोर्ट दिए हुए उसी को हम लोग बोलते हैं सिंपली सपोर्टेड बीम। जैसा कि दोस्तों देख सकते हैं, ये मेरा बीम है, ये वाला मेरा लाल, ये वाला मेरा बीम है और इसको हम दो को सपोर्ट दिए, ये मेरा पहला सपोर्ट है ये वाला और ये मेरा ये दूसरा सपोर्ट है। तो देखिए दोस्तों, ये मेरा सिंपल सपोर्ट है, मात, आ, मतलब इसमें दो को हम सपोर्ट दिए हुए इस बीम को, तो इसी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं सिंपली सपोर्टेड बीम। मतलब ऐसा बीम जिस पर हम बोथ एंड पर सिंपली सपोर्टेड बीम सपोर्ट देते हैं उसी को हम लोग दोस्तों बोलते हैं सिंपली सपोर्टेड बीम।
अब दोस्तों हम लोग पढ़ेंगे ओवर हैंगिंग बीम क्या होता है। तो the beam in which at least one end is extended beyond the support is known as overhanging beam. कहने का मतलब है दोस्तों कि वैसा बीम जिसका एक एंड तो ठीक है, एक एंड यहाँ पर जो मेरा ये वाला एंड है ये तो ठीक है, लेकिन जो दूसरा सपोर्ट है वो बीम के अंदर होना चाहिए। जैसे कि दोस्तों देख सकते हैं कि मेरा बीम है ये वाला, ये वाला बीम है, और क्या बोला है कि कम से कम एक एटलीस्ट वन एंड, मतलब कि कोई एक एंड एक्सटेंड होना चाहिए बियॉन्ड द सपोर्ट, मतलब सपोर्ट के बाहर होना चाहिए। जो मेरा ये सपोर्ट है, देखिए सपोर्ट है, इसके बाहर है कि नहीं दोस्तों ये वाला बीम, ये मेरा जो यहाँ पर सपोर्ट है इसके बाहर है ये वाला, तो इसी को इसी कह रहा है दोस्तों ओवर हैंगिंग बीम कि वैसा बीम जिसका एटलीस्ट एक सपोर्ट बियॉन्ड होना चाहिए सपोर्ट के, तो इसी को दोस्तों बोलते हैं हम लोग ओवर हैंगिंग बीम। देखिए one side overhanging beam, one side over है मतलब वन साइड इधर वाला आगे में निकला हुआ है और उसके अंदर ही में ही हम सपोर्ट दिए हुए हैं, तो इसको बोलते हैं हम दोस्तों ओवर हैंगिंग बीम। अब पढ़ते हैं दोस्तों continuous beam. The beam in which number of support are more than two, मतलब ऐसा बीम जिसमें नंबर ऑफ सपोर्ट ज़्यादा हो दो से, उसी को हम लोग बोलते हैं कंटिन्यूअस बीम। जैसा कि फिगर हम देख सकते हैं दोस्तों, यह बीम है, इस पर नंबर ऑफ सपोर्ट कितना है, चार है, तो इसीलिए दोस्तों हम बोलते हैं कंटिन्यूअस बीम। अब पांचवा पढ़ते हैं दोस्तों fix beam. The beam in which both end are fix is known as fix beam, मतलब कि वैसा बीम जिस पर दोनों के दोनों जो एंड होता है वह फिक्स कर दिया गया हो, उसको दोस्तों हम लोग बोलते हैं फिक्स बीम। जैसा कि फिगर में देख सकते हैं यह बीम है, इसका दोनों का दोनों एंड फिक्स किया गया है, तो इसको हम लोग बोलते हैं दोस्तों फिक्स बीम। अब दोस्तों पढ़ना propped cantilever beam. Propped cantilever beam क्या होता है दोस्तों, तो the beam in which one end is fix and and end is simply supported और ओवर हैंगिंग बीम, मतलब कि वैसा बीम जिसका एक एंड तो फिक्स किया गया हो लेकिन दूसरा एंड या तो सिंपली सपोर्टेड के द्वारा हो नहीं तो फिर ओवर हैंगिंग के द्वारा हो, उसी को दोस्तों लोग बोलते हैं प्रॉपर कैंटिलीवर बीम। जैसा कि फिगर हम देख सकते हैं दोस्तों, इन दोनों बीम का एक पार्ट तो हम फिक्स कर दिए हैं, देखिए दोस्तों एक पार्ट तो इसका फिक्स किया हुआ, लेकिन जो दूसरा एंड है उसको इसमें हम क्या दिए, इसमें हम सिंपली सपोर्टेड बीम लगा है, लेकिन इसमें हम ओवर हैंगिंग सपोर्ट दिए हुए। क्यों? क्योंकि इसमें कह ही रहा है कि डिफिनीशन से ही क्या कहा गया है कि वैसा बीम जिस पर एक एंड तो फिक्स किया हुआ हो लेकिन दूसरा एंड या तो हम सिंपली सपोर्टेड दे और नहीं तो फिर हम ओवर हैंगिंग दे, उसी को दोस्तों हम लोग बोलते हैं प्रॉपर कैंटिलीवर बीम। तो चलिए दोस्तों, आई होप आपको बीम कितने प्रकार का होता है और बीम क्या होता है ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए दोस्तों फिलहाल किस वीडियो में यहीं तक, फिर मिलेंगे दोस्तों अगले वाले वीडियो में। अगर वीडियो सीरीज आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है तो शेयर करना ना भूले। तो मिलते हैं दोस्तों अगले क्लास में, तब तक के लिए देखते रहिए इस वीडियो सीरीज को। धन्यवाद।